बादसो शूगर मिल गेट के सामने किसानों की गन्ने की बगाया पेमेंट ना मिलने से किसानों ने बादसो शूगर मिल प्रशासन के खिलाफ जम कर नारेबाजी की मिल पर शूगर मिल प्रशासन के खिलाज जम को लेट जाम खुला यदि निर्धारित अबदी में किसानों की भुगतान राशी नहीं मिली तो किसान बड़ा अंदोलन छेलने पर मजबूर हो जाएंगे शूगर मिल के परबंद को दोरा भारते किसान यूनियन के नेता गुर्णाम सिंग दोरा कतित रूप से लीग एक लाक रुपे की रिश्वत की राशी को लेकर उठे विवाद पर पंचायत में किसानों ने अपनी बात कही इस किसान पंचायत में भारी शेतर के किसान भी किसानों के गंए की बकाया राशी का भुगतान करे और 21 अरीख को मिल चलाये एसड़ियाम सुमित सिहाग ने का कि मिल पर्षासनों की बीच में समझछोता हो गया है और जाम भी खुल गया है किसानों की मांगो को मिल पर शासनने सबकार कर लिया है जो बुष कांड की बात थी उस में हमने जिनोंने पैसे दिये और जिसे न भेज़े उनको मैसीज दे रखने के लिए और एक कुछ किसान नेता वो अरोप लगा लगा रहे थे चलू निसाब का वो भी बला रखे थे और उन्हों मेरा मैसिज भी था उन्हों वादा भी करें था माओंगे लेकिन ना तो परसासन की तरफ से आए जो जिन्हों ने पूस दी और दिलवाई और ना ही वो ने लाए कि आज किसानों ने फिर ये पैसला लिया जो आजमी इतने निचे स्थर तक गिर गे के जिसको एक प्रोच साहन करना चेयर था बही किसान किसानों को एक नेता अगर गुस डेवा खुछ भी नहीं लेंदा और वो जाकर करा उसको बढ़आई करने चाहिए थी और उसको दूसरी एंगल से देख रहे हैं, इनका हम अपने सब्दों में नीच का करार देते हैं आज गन्ना संगर समयती और कुछ की सांटों यहां पर इकठा हुए थे उनकी तीन पॉइंट पर मिल परशासन से मांग थी पहला उनकी बकाय पेमेंट के बारे में मिल परशासन ने ब्रीफ किया है कि 20 तारिक तक वो सारी पेमेंट दलवा देंका दूसरी वांग है उनकी मिल शुरुआत करने के बारे उस में मिल परशासन ने 21 तारिक का इनको जो है प्रोमिस किया है कि 21 तारिक तक बिल चल जाएगा, बॉन्डी अगा काम कम्प्रीट हो, उस बारे में जो बात हुई, वो मामला दर्ज हो गया है कुछ शेतर पुलिस के पास, और ये चांज का विशे है।